आप सबको मेरा नमस्कार। अभी हम लोग एक सैंपल क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे term 1 के लिए 2021-22 के लिए class 9 science में। तो इसमें टोटल टाइम आपको 90 मिनट मिलेगा और जो टोटल मार्क्स है 40 है। इसमें सारे 40 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। सारे क्वेश्चन में इक्वल मार्क्स है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। तो क्वेश्चन 1 है कि rusting of an article made up of iron is called. तो जो रस्टिंग है वो क्या कहलाता है? कोरोजन है ये, और एक केमिकल चेंज है। केमिकल चेंज इरिवर्सिबल नेचर का होता है। एक बार कोरोजन हो गया तो फिर वापस वो अपने मूल फॉर्म में नहीं आएगा, अपने बेसिक फॉर्म में नहीं आएगा। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन सेकंड है which of the following are homogeneous in nature. तो होमोजीनियस नेचर में कौन कौन से हैं? तो यहाँ पे देखिए आइस जो है केवल वाटर से मिलके बना रहा था तो होमोजीनियस है, है ना। और जो एयर है ये भी होमोजीनियस है, लेकिन वुड और सॉइल जो है ना वो लोग हेट्रोजीनियस हैं। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, 1 एंड फोर्थ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर हम लोग थर्ड देखते हैं, in a water sugar solution. तो वाटर शुगर सॉल्यूशन में वाटर जो है सॉल्वेंट है और शुगर जो है सॉल्यूट है, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन 4 है two substances A and B were made to react to reaction a third substance. कि ए और बी जो है ना वो एक तीसरा सब्सटेंस बना ले रहे हैं, ठीक है। और एक ऐसे बन रहा है, देखिए A to B according to the following two A plus B, दो ए मिलके और एक बी मिलके ए टू बी बना रहे हैं। तो क्वेश्चन पूछता है which of the following statement concerning this reaction are incorrect. तो इनकरेक्ट कौन कौन सा है? तो फर्स्ट बोलता है कि the product A to B shows the properties of substances A and B, बिल्कुल नहीं। जैसे कि हाइड्रोजन है ना और ऑक्सीजन मिलके क्या बनाते हैं, वाटर बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या बन जाता है, एच टू ओ बनता है। तो ये जो एच टू ओ है वो उसका प्रॉपर्टी बिल्कुल अलग होता है किससे, हाइड्रोजन से और ऑक्सीजन से। तो इसीलिए जो है ना ये उसके प्रॉपर्टी को शो नहीं करेगा, तो इसका फर्स्ट तो ये गलत हो गया। Second, the product will always have a fixed composition. तो ये जो प्रोडक्ट है ना वो हमेशा फिक्स्ड कंपोजिशन में रहेगा, बिल्कुल सही है ये, है ना। जैसे कि अभी मैंने बताया टू एच टू और ओ टू है, ये हमेशा एक फिक्स्ड कंपोजिशन में है, जब ये एच टू ओ बनाता है तब। तो सेकेंड तो सही हो गया। फिर थर्ड देखते हैं कि the product so formed can not be classified a compound. तो जो प्रोडक्ट होगा वो कंपाउंड ही होगा, तो थर्ड भी गलत है बिल्कुल। फोर्थ देखते हैं the product so formed is an element. तो बिल्कुल एलिमेंट नहीं है, क्योंकि दो एलिमेंट मिला के, जैसे हमारे एग्जांपल में इसमें हाइड्रोजन एक एलिमेंट है और ऑक्सीजन एक एलिमेंट है और एक कंपाउंड बना ले रहे हैं ये लोग, ठीक है। तो ये जो कंपाउंड है एलिमेंट थोड़ी ना है, तो इसका ये फोर भी गलत हो जाएगा। तो इसका 1, 3 और 4 गलत है। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन होगा, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग 5 देखते हैं, नैनोमीटर इज एन। तो नैनोमीटर क्या है, बेसिकली एक यूनिट है लेंथ को मापने का, है ना, डिस्टेंस को मापने का। तो ये माइक्रो यूनिट है, छोटा यूनिट है, और नैनोमीटर का मतलब होता है ten to the power minus nine metre, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, unit of measuring micro distance. Diamond, diamond is lustrous because, diamond जो है काफ़ी लस्ट्रस है, इसका रीजन क्या है बोलता है, क्योंकि इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है ना काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, it's refractive index is high.
और जिसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स हाई होता है ना, उसमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो है जल्दी हो जाता है। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि blood and sea water are, जो ब्लड और सी वाटर है वो क्या है, दोनों मिक्सचर हैं, है ना, ये लोग सॉल्यूशन नहीं है बल्कि मिक्सचर हैं, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, बोथ मिक्सचर्स। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग एट देखते हैं, chromosomes are made up of, chromosomes किसके किससे मिलके बने होते हैं, तो ये डीएनए और प्रोटीन से मिलके बने होते हैं, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नाइन देखते हैं, which of these is not related to endoplasmic reticulum, कि निम्न में से कौन सा जो है ना वो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से रिलेटेड नहीं है। तो ऑप्शन ए है कि it behaves as a transport channel for proteins between nucleus and cytoplasm, ये तो है इससे जुड़ा हुआ। बी देखते हैं, it transports material materials between various regions in the cytoplasm, बिल्कुल ये ट्रांसपोर्ट करता है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, है ना, अलग अलग जगहों में साइटोप्लाज्म में। सी देखते हैं, it can be the site of energy generation, बिल्कुल नहीं, साइट ऑफ एनर्जी जनरेशन तो है नहीं, वो बिल्कुल अलग है, यही जो है ना इसमें नॉट रिलेटेड है। और डी देखते हैं कि it can be the site for some biochemical activities of the cell, बिल्कुल ये साइट है बायोकेमिकल एक्टिविटीज़ के लिए सेल के अंदर में, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, which of the following are covered by a single membrane, कि इनमें से कौन सा जो है ना एक सिंगल मेम्ब्रेन से कवर्ड होता है, तो ये होता है वैक्यूले, है ना, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, वैक्यूले ये एक सिंगल मेम्ब्रेन से कवर्ड होता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं, तो इलेवन है find out the correct sentence, तो इसमें से करेक्ट सेंटेंस कौन सा है बोलता है, तो फर्स्ट देखिए, enzymes packed in lysosomes are made through R E R rough endoplasmic reticulum, बिल्कुल यही है कि जो एंजाइम पैक्ड होते हैं लाइसोसोम्स से, ये आर ई आर से बने होते हैं, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेकंड बोलता है कि rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum produce lipid and protein respectively, तो ऐसा तो लोग नहीं करते, गलत हो जाएगा। सी हो जाएगा endoplasmic reticulum is related to the destruction of plasma membrane, ऐसा भी नहीं होता कि इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को डिस्ट्रक्ट करता है, तो भी गलत हो जाएगा। उसके बाद डी देखते हैं, nucleoid is present inside the nucleoplasm of eukaryotic nucleus, ये भी गलत है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, amoeba acquires its food through a process termed, जो अमीबा फूड लेता है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं इंडोसाइटोसिस, तो इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, इंडोसाइटोसिस। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग थर्टीन देखते हैं, तो थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, which cells does not have perforated cell wall, किस सेल में परफोरेटेड सेल वॉल नहीं होता है बोलता है, तो थर्टीन में कंपेनियन सेल्स जो होते हैं ना उसमें परफोरेटेड सेल वॉल नहीं होता है, तो इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, companion cell. Question number fourteen है कि a person met with an accident in which two long bones of the hand were dislocated, which among the following may be the possible reason. तो एक आदमी का एक्सीडेंट हो जाता है, उसका जो दो लॉन्ग बोन्स है हाथ का वो डिसलोकेट हो जाता है, अपनी जगह से हिल जाता है, तो क्या कारण हो सकता है इसका बोलता है, तो इसका कारण हो सकता है कि लिगामेंट ब्रेक, जो उसका लिगामेंट होगा जो कि होल्ड करके रखता है बोन को ना, ब्रेक हो गया हो, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं कि व्हिच मसल्स एक्ट इनवॉलेंटरीली, कौन से मसल जो है ना इनवॉलेंटरीली मतलब अपने आप मूव करता है बोलता है। तो देखिए इसमें जो है जो स्मूथ मसल्स है और जो कार्डियाक मसल्स है, ठीक है, ये दोनों जो है ना इनवॉलेंटरीली मूव करते हैं। तो इसका ऑप्शन जो है बी हो जाएगा, स्मूथ मसल मसल्स और एंड कार्डियाक मसल्स। अब क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं, which of the following tissues have dead cells, किस टिश्यू में जो है ना डेड सेल होता है। तो ये स्क्लेरेन्काइमा जो होता है इस टिश्यू में डेड डेड सेल्स होता है, तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा स्क्लेरेन्काइमा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं, which is not a function of epidermis. तो एपिडर्मिस का फंक्शन कौन सा नहीं है। तो एपिडर्मिस का फंक्शन है प्रोटेक्शन फ्रॉम एडवर्स कंडीशन, ये तो उसका फंक्शन है, तो इसका सही हो जाएगा ये। गैसेस एक्सचेंज भी उसका फंक्शन है। कंडक्शन ऑफ वाटर जो है ना ये उसका फंक्शन नहीं है, ठीक है, और ट्रांसपीरेशन भी उसका फंक्शन है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं, cartilage is not found in. तो कार्टिलेज कहाँ नहीं मिलता है, तो कार्टिलेज किडनी में नहीं मिलता है, नोज, ईयर और लेरिक्स में मिलता है, लेनिक्स में, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं कि nervous tissue is not found in. Nervous tissue कहाँ नहीं मिलता है, तो नर्वस टिश्यू जो है ना टेंडन्स में नहीं मिलता है, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स में मिलता है, लेकिन टेंडन्स में नहीं मिलता है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं, suppose a boy is enjoying a ride on a merry go round which is moving with a constant speed of 10 metre per second, it implies that the boy is. तो एक मेरी गो राउंड में मतलब गोल गोल एक लड़का घूम रहा है 10 मीटर पर सेकेंड से, तो ये जो लड़का है उसके साथ क्या हो रहा है बोल रहा है। तो ये इन एक्सेलरेटेड मोशन में है। क्यों एक्सेलरेटेड मोशन में है? क्योंकि जब भी हम ऐसा गोल घूमते हैं तो एनी टाइम हमारा डायरेक्शन जो है ना वो चेंज होते रहता है, तो डायरेक्शन का चेंज होना भी एक्सेलरेशन का एक पार्ट है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, in accelerated motion due to the direction change in direction, ठीक है। क्वेश्चन 21 है, in which of the following cases of the motions the distance moved and the magnitude of displacement are equal. तो निम्न में से किस केस में जो है ना डिस्टेंस जो मूव किया है और जो मैग्नीट्यूड है डिस्प्लेसमेंट का वो इक्वल है बोलता है 21 नंबर क्वेश्चन में। तो if the car is moving on a straight road, जब ये कार जो है एक सीधे रोड में जा रहा है तो जो डिस्प्लेसमेंट है और जो मैग्नीट्यूड है दोनों इक्वल है, क्योंकि जब भी वो मुड़ेगा तो उसका जो डिस्प्लेसमेंट भी चेंज होगा क्योंकि उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, है ना, और मैग्नीट्यूड भी अलग हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन 22 है, boys goes from A to B with the velocity of 20 metre per minute and comes back from B to A with the velocity of 30 metre per minute, the average velocity of the boy during the whole journey is. तो मान लीजिए ये जो डिस्टेंस है वो ए और बी एक्स मीटर है, ठीक है। अब हम लोग को मालूम है कि वेलोसिटी इक्वल टू होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। अब इसमें time equal to D upon B हो जाएगा। तो जाते समय जो टाइम लगेगा, चूँकि वो जाते समय 20 मीटर पर मीटर मिनट की स्पीड से जा रहा है और जो डिस्टेंस है वो एक्स है, तो एक्स अपान ट्वेंटी जाते समय हो जाएगा और आते समय होगा एक्स अपान थर्टी। अब जो एवरेज वेलोसिटी होता है वो टोटल डिस्प्लेसमेंट है ना, ये total distance divided by total time, तो ये हो जाएगा two x upon x upon twenty plus x upon thirty. अब इसको सॉल्व करेंगे तो थर्टी और ट्वेंटी का एलसीएम सिक्सटी हो गया, तो सिक्सटी ऊपर चला जाएगा, तो सिक्सटी टू जा वन ट्वेंटी एक्स और डिवाइडेड बाई ये कितना हो जाएगा फाइव एक्स, ठीक है। तो ये कट गया तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर मीटर पर मिनट आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा twenty four metre per minute. Question twenty third है कि according to the third law of motion action and reaction, जो थर्ड लॉ ऑफ मोशन होता है उसमें एक्शन और रिएक्शन जो है ना वो अलग अलग बॉडीज पे काम करते हैं और अपोजिट डायरेक्शन में काम करते हैं। तो इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, always acts in different body non different bodies in opposite directions. अब क्वेश्चन नंबर हम लोग ट्वेंटी फाइव देखते हैं, तो ट्वेंटी फाइव सॉरी ट्वेंटी फोर देखते हैं कि the inertia of an object tends to cause the object. जो इनर्शिया होता है ना हमेशा वो ऑब्जेक्ट जिस भी या तो स्टेटिक है तो उसको अपोज करता है, स्टेटिक को मोशन में कन्वर्ट करते हैं उसको, या मोशन को माने चेंज को अपोज करता है, ठीक है। तो resist any change in its state of motion, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, an object of mass two K G is sliding with an constant velocity of four metre per second on a frictionless horizontal table, the force required to keep the object moving with the same velocity is, ठीक है। तो ये जो ऑब्जेक्ट है ना उसका जो मास है वो टू के जी का है और जो कांस्टेंट वेलोसिटी है वो फोर मीटर पर सेकेंड का है और एक फ्रिक्शनलेस हॉरिजॉन्टल प्लेन है और इसमें बोलता है कि इसको कितना फोर्स का जरूरत पड़ेगा, चूँकि कोई फ्रिक्शन ही नहीं है इसमें और ये ऑब्जेक्ट जो है इसमें मोशन कर रहा है फ्रिक्शनलेस है तो, तो इसमें जीरो न्यूटन का जरूरत पड़ेगा, तो ट्वेंटी फाइव का बी हो जाएगा, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स बोल रहा है कि water tanker filled up to twenty three of its height is moving with uniform speed. एक वाटर टैंकर जो है ना वो ट्वेंटी थ्री इसके हाइट में भर चुका है और एक यूनिफॉर्म स्पीड से जा रहा है। On a sudden application of brakes the water in the tank would, अगर हम लोग सडन एप्लीकेशन करते हैं ब्रेक में तो चूंकि देखिए जब गाड़ी रुकता है ना तो वाटर टैंकर तो रुकेगा नहीं, वाटर नहीं रुकेगा अंदर का टैंकर का, वो तो आगे चला जाएगा। जैसे गाड़ी में हम बैठे रहते हैं, गाड़ी में ब्रेक लगता है तो हमारा मोशन नहीं रुकता है, हम आगे चले जाते हैं क्योंकि मोशन का इनर्शिया रहता है वहाँ पे। तो इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, मूव फॉरवर्ड। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि when a car at high speed makes a sharp turn, एक कार जब है हाई स्पीड से शार्प टर्न लेता है तो driver in a car tends to get thrown to the side opposite to the turn. तो ये जो ड्राइवर होता है ना वो अपोजिट की तरफ चला जाता है। हम लोग भी ऐसा महसूस करते हैं जब गाड़ी तेज़ मुड़ता है तो हम लोग जिस डायरेक्शन में मूव करते रहते हैं हमारा बॉडी उसी डायरेक्शन में जाता है। ये मोशन का इनर्शिया है, है ना। तो इसको बोलते हैं इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। तो this is due to the option D हो जाएगा, इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है कि a ball is thrown vertically upward in a train moving with uniform velocity, कि एक बॉल जो है ना यूनिवर्सली है ना वर्टिकली अपवर्ड जो है थ्रो किया जाता है एक ट्रेन में जो कि यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है। तो दिस बॉल विल है ना ये return back to the thrower, तो ये बॉल क्या है ना आगे पीछे कहीं नहीं जाता है, वो जो है ना थ्रोअर के पास वापस आ जाता है। फॉल बिहाइंड, फॉल अहेड और फॉल टू द लेफ्ट, ये सब कुछ नहीं होता। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा आप कि चलते हुए ट्रेन में बॉल को ऊपर फेंकते हैं तो आप भी एक्सपेरिमेंट करके देखिएगा वो वापस आपके हाथ ही में आता है।
अब क्वेश्चन नंबर 29 है कि the masses of two bodies are in ratio five ratio six, their velocities are in ratio five ratio two, then their linear momentum will be. तो लीनियर मोमेंटम क्या होता है, एम भी होता है। अब इसमें मास जो है 5 है मान लीजिए, है ना, और इसका जो वेलोसिटी है 1 है। अब इसका रेशियो ये सिक्स इंटू टू हो जाएगा, तो सिक्स टू जो ट्वेल्व है, तो फाइव रेशियो ट्वेल्व आ गया इसका। तो इसका ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, 29 का डी हो जाएगा, है ना, फाइव रेशियो ट्वेल्व। याद रखिएगा मोमेंटम का फार्मूला है एम वी। क्वेश्चन 30 है, when we stop pedalling the bicycle begins to slow down, this is because of the. जब भी हम पेडल मारना बंद करते हैं साइकिल को तो साइकिल धीरे होने लगता है। इसका कारण क्या है कि जो फ्रिक्शन फोर्स है, जो घर्षण है ना, हमेशा वो साइकिल के मोशन के डायरेक्शन के अपोजिट में काम करते रहता है। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा कि frictional force acting opposite to the direction of motion of bicycle by the road. अब क्वेश्चन नंबर 31 से 35 जो है ना, असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चन है। इसके आंसर तो आपको मालूम है कि ए और आर अगर ट्रू है तो ऑप्शन ए हो जाएगा, अगर आर जो है ना करेक्ट एक्सप्लेन कर रहा है ए को तो, और दोनों ट्रू हैं लेकिन आर करेक्ट एक्सप्लेन नहीं कर रहा है ए को तो बी हो जाएगा, और ए ट्रू है और आर फॉल्स है तो सी, और ए फॉल्स है और आर ट्रू है तो डी। तो क्वेश्चन 31 है इसमें कि assertion, a solution of table salt in a glass of water is homogeneous. तो जो सॉल्यूशन है टेबल साल्ट का ग्लास में, है ना, वाटर के साथ में, तो वो होमोजीनियस होता है, बिल्कुल सही है। रीजन बता रहा है कि solution having different composition throughout it's homogeneous. तो कभी भी सॉल्यूशन में ना अलग अलग कंपोजिशन नहीं होता अगर वो होमोजीनियस है, तो इसका रीजन गलत है, ठीक है। तो असर्शन सही है और रीजन गलत है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन 32 बोलता है कि burning of match stick, assertion में कि burning of match stick is a chemical change, है ना। जो बर्निंग है कांच के माचिस के तिल्ली का जलना जो है ना वो एक केमिकल चेंज है। बिल्कुल जब भी कोई चीज़ जलता है तो केमिकल चेंज होता है। रीजन बोलता है कि chemical changes are reversible changes whereby the chemical composition always changes and new substance is formed. तो केमिकल चेंज जो है इरिवर्सिबल होते हैं, जिसमें केमिकल कंपोजिशन चेंज हो जाता है और नया चीज़ बनता है। तो ये असर्शन और रीजन दोनों ट्रू हैं और साथ ही साथ रीजन जो है ना असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब क्वेश्चन नंबर हम लोग 33 देखते हैं। तो 33 नंबर क्वेश्चन है, इसमें असर्शन है कि parenchyma cells help in storage of food. जो पेरेन्काइमा सेल्स होते हैं ना वो फूड को स्टोरेज करने में हेल्प करते हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा बोलता है रीजन कि parenchyma cells are in are the main seats of photosynthesis. बिल्कुल ये भी सही है कि पेरेन्काइमा सेल्स जो होते हैं ना मेन सीड्स होते हैं फोटोसिंथेसिस का। लेकिन इसमें क्या है देखिए, जो रीजन है ना वो असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, जिसके कारण क्या होगा, क्योंकि पेरेन्काइमा सेल्स से जो स्टोरेज करता है फूड को और दूसरा फोटोसिंथेसिस है, तो दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन दोनों एक दूसरे के साथ ट्रू हैं, एक दूसरे के साथ ही ट्रू हैं, तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। जिसमें क्या होता है कि असर्शन और रीजन दोनों ट्रू होते हैं और जो रीजन है ना वो असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं करता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि असर्शन है कि the inner lining of intestine has tall epithelial cells. जो इनर लाइनिंग होता है, है ना, इंटेस्टाइन का, वो उसमें लंबा एपिथेलियल सेल्स होता है। रीजन बता रहा है कि columnar epithelium facilitates absorption and secretion, और जो कॉलमनर एपिथेलियम होता है ना वो एब्जॉर्प्शन और सेक्रेशन को काफ़ी ज़्यादा सुविधा करता है, फैसिलिटेट करता है। तो दोनों ट्रू हैं और साथ ही साथ रीजन जो है ना एसर्शन को काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन कर दे रहा है, बता रहा है कि क्यों होता है लीनियर लाइनिंग इंटेस्टाइन का टाल एपिथेलियल सेल, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर हम लोग थर्टी फाइव देखते हैं। असर्शन है कि a cricket player moves his hand backwards on catching a fast cricket ball, कि एक क्रिकेट प्लेयर जो है ना जैसे ही एक तेज क्रिकेट गेंद को आते हुए अपने तरफ देखता है तो हाथ को पीछे खींच लेता है पकड़ते समय। रीजन बता रहा है कि it is based on Newton second law of motion, और सही है कि न्यूटन का सेकंड लॉ ऑफ मोशन जो है ना लॉ ऑफ मोमेंटम को डिफाइन करता है कि जो टाइम जितना लेगा वो उतना कम झटका उसको लगेगा। तो दोनों ट्रू है और ये करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है उसको, तो ये भी ऑप्शन इसका ये करेक्ट हो जाएगा, है ना, कि both are true and reason is correctly explaining the assertion. उसके बाद अगला क्वेश्चन जो है ना वो केस स्टडी बेस है, तो पढ़ते हैं इसको कि all living organisms are made up of cells. सभी जीवित जीव जो है ना वो सेल से बने हुए हैं and these cells perform all the functions essential for the survival of the organism. और ये सेल जो है ना सारे फंक्शन को करते हैं जो कि सर्वाइवल के लिए जरूरी है किसी भी ऑर्गेनिज्म में, जैसे respiration, digestion, excretion. In unicellular organisms a single cell carries out all these functions. लेकिन यूनिसेलुलर में अगर एक ही सेल हो तो उसमें क्या होता है कि एक सिंगल सेल जो है ना सारे फंक्शन को कैरी करता है। And in multicellular organisms different group of cells carry out different functions. और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में ना डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ सेल्स होते हैं, ऑर्गन होते हैं जिसको ऑर्गन बोलते हैं, ऑर्गन सेल्स होते हैं जो अलग अलग फंक्शन को करते हैं। तो क्वेश्चन थर्टी सिक्स है the structural and functional units of life is. तो जो लाइफ का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है या जो बेस होता है, है ना, वो होता है सेल। बिना सेल के लाइफ जो है नहीं हो सकता। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है the cell which do not have a fixed shape. कौन सा सेल का एक फिक्स्ड शेप नहीं होता? तो अमीबा का जो है ना कोई फिक्स्ड शेप नहीं होता, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है सेल वाज डिस्कवर्ड बाई। तो सेल को किसने डिस्कवर्ड किया था? तो रॉबर्ट हुक ने किया था, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। रॉबर्ट ब्राउन से कंफ्यूज मत होइएगा, रॉबर्ट हुक है ना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं। तो थर्टी नाइन बोलता है कि select the prokaryotic cell. Prokaryotic cell इसमें से कौन सा है? तो ये है बैक्टीरिया, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अब केस स्टडी में अगला सेकंड नंबर केस स्टडी है कि स्टडी द फॉलोइंग ग्राफ। इस ग्राफ को ध्यान से देखना है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। तो देखिए ए से बी तक वेलोसिटी जो है कांस्टेंट है और बी से सी तक डिक्रीज होते जा रहा है और जीरो से फोर्टी फाइव सेकेंड तक में मोशन है और जीरो से ये ट्वेंटी फाइव सेकेंड तक में मोशन जो है कांस्टेंट है और ट्वेंटी फाइव से फोर्टी फाइव तक ये मोशन जो है डिक्रीज हो रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी बोलता है कि state the kind of motion that objects has from A to B and from B to C, ठीक है ना। तो ये जो है मोशन जो है ए टू बी में क्या है, यूनिफॉर्म मोशन है, जैसे कि हमने समझा कि उसमें कोई चेंज नहीं हो रहा है। उसके बाद बी से सी तक ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन है, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि identify the part of graph where the objects है जीरो एक्सेलरेशन। तो किस पार्ट में ग्राफ का जीरो एक्सेलरेशन है? एक्सेलरेशन जीरो है ए बी में। देखिए ए बी में मोशन जो है बिल्कुल चेंज नहीं हो रहा है, तो इसका ऑप्शन ए बी हो जाएगा। तो ए बी किसमें है देखते हैं।
तो ये भी है बी वाले ऑप्शन में, है ना। तो बी में क्या लिखा है कि A B because velocity remains constant from A to B, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर हम लोग 42 में आ चुके हैं कि identify the part of graph where the object has negative acceleration, give reason. तो नेगेटिव एक्सेलरेशन किसमें है, यहाँ से देखिए बी से सी में इसका वेलोसिटी ड्रॉप हो रहा है, तो वेलोसिटी का ड्रॉप होना ही तो क्या है, नेगेटिव एक्सेलरेशन है। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा कि B C because velocity decreases from B to C. अब क्वेश्चन नंबर 42, 43 देखते हैं। तो 43 है कि the area enclosed by the velocity time graph and the time axis represents the, जो एरिया इनक्लोज है इधर का वेलोसिटी टाइम ग्राफ में और टाइम एक्सिस में, उस किसको रिप्रेजेंट करता है, वो डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है।